नमस्कार, kitchenkiabcd में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और झटपट बनने वाली रेसिपी। पानी में जैसे ही उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे कुछ पत्ते पालक के और मटर। मैंने यहाँ पे हरी मटर का यूज़ किया है फ्रेश वाली का, तो मैं इसे साथ में भी डाल रही हूँ पालक के साथ उबलने के लिए। अगर आप फ्रोज़न का यूज़ करेंगे तो आप उसे इस समय ना डालें, आप बाद में डायरेक्ट उसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो देखिए पालक और मटर मैंने दोनों डाल दिए हैं उबलने के लिए। हम इसे हल्का सा ब्लेंच करेंगे बस दस से पंद्रह मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे बिल्कुल। तो देखिए पानी में उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम जो बिल्कुल लो कर देंगे और इसे आठ से दस मिनट के लिए इसी तरह से उबलने देंगे ताकि पालक जो है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और मटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए आठ से दस मिनट के बाद पालक और मटर दोनों अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। पालक का कलर भी बहुत ज़्यादा डार्क हो चुका है और मटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इस स्टेज पे हम कर देंगे गैस की फ्लेम ऑफ और इसे एक बार निकाल लेंगे स्ट्रेनर में और जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो हम इसे मिक्सर में डालेंगे और बिल्कुल इसका फाइन पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसे निकाल देंगे एक मिक्सिंग बाउल में। मैंने इसमें सिर्फ पालक के पत्तों का यूज़ किया था, इसलिए मैं इसे डायरेक्ट यूज़ कर रही हूँ। और आप पालक के साथ उसकी जो स्टेम मतलब जो पीछे उसके पार्ट होता है उसका भी यूज़ करेंगे तो आप उसे पहले एक बार छान लें। तो अब इसमें मैं डालूँगी एक उबला हुआ आलू, बॉइल्ड पोटैटो। आप इसमें पोटैटो जो है वो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं कद्दूकस से अच्छे से। या इसमें बिल्कुल भी जो आलू है या हमारा जो पालक है कोई भी रेशा नहीं आना चाहिए और आलू का जो है वो कोई भी पार्ट नहीं रहना चाहिए, इसलिए हम इसे हाथ से अच्छे से मैश करेंगे। तो देखिए पालक आलू में और सॉरी मटर जो है वो अच्छे से मैश हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन। बेसन डालने के बाद मैंने इसमें डाले हैं चार बड़े चम्मच चावल का आटा। चावल के आटे की जगह आप इसमें कॉर्नफ्लावर का यूज़ भी कर सकते हैं। बेसन में इसमें अच्छे से एक वो बाइंडिंग आएगी और चावल के आटे से जो हम बनाएँगे टिक्की वो काफ़ी कुरकुरी और काफ़ी क्रिस्पी बनेगी। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में डालूँगी नमक स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे अब मिर्ची, लाल मिर्ची पाउडर स्वाद अनुसार। मिर्ची और नमक आप हल्का सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। धनिया पाउडर, जीरा, इन सबको अच्छे से बिल्कुल मिला लेंगे।
अगर आप जब पालक को बॉईल करेंगे और आप उसमें पीछे जो उसमें थोड़ी सी डंठल होती है वो भी डालेंगे तो एक बार आप इसे एक बार स्टेन कर लें और उसके बाद इसका यूज़ करें। एक बार उसे अच्छे से छान लें। मैंने इसमें सिर्फ पत्तों का यूज़ किया था, इसलिए वो वाला मेरा जो पार्ट है वो मैंने स्किप कर दिया है। अगर आप पत्तों का यूज़ करेंगे तो आप इसे डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये अच्छे से बन चुकी है टिक्की का मटेरियल। अभी मैं इस तरह से बॉल बना के इस तरह से छोटी छोटी टिक्की बना के तैयार करेंगे। देखिए मैंने सभी टिक्की बना के तैयार कर दी है और एक बार उसे कॉर्नफ्लावर में रोल भी कर लिया है। तो अब लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने लिए रिफाइंड ऑयल और इसमें एक एक करके टिक्की डाल देंगे। ऑयल जो है वो काफ़ी गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल हल्का सा गर्म जैसे ऑयल होगा हम इसमें सभी टिक्की डाल देंगे और टिक्की डालने का इसे एकदम से नहीं चलाएंगे। हल्की सी जब टिक्की में जो है कलर चेंज हो जाएगा उसके बाद हम इसे पलटेंगे। तो हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम में करेंगे। तो हमें इसमें करने में, फ्राई करने में आठ से दस मिनट लगेंगे। अगर हम फ्लेम ज़्यादा तेज़ रखेंगे तो टिक्की जल जाएगी और अंदर से अच्छे से नहीं पकेगी। तो देखिए टिक्की बाहर से हल्की हल्की गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, तो हम इसे निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ पे लिए एक रोटी, मेरे पास सुबह की रोटी बची हुई थी। आप इसके लिए मैदे का चपाती भी बना सकते हैं जिस तरह से मार्केट में मिलता है, और आटे का आपके पास रोटी बची तो ऐसे भी आप यूज़ कर सकते हैं, और आप चाहें तो इसके लिए लच्छा परांठा भी बना सकते हैं। अब इसके एक साइड पे हम लगाएंगे मायोस। मैं यहाँ पे एक साइड पे इसमें इस तरह से मायोस लगाऊंगी, प्लेन वाली मायोस है ये। मैं इसे बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इसमें थोड़ी सी मिर्ची और ग्रीन चटनी जो है वो स्किप कर रही हूँ। अगर आप बड़ों के लिए या चटपटा खाना चाहते हो तो आप इसमें ग्रीन चटनी का यूज़ भी कर सकते हैं। और दूसरी साइड पे मैं रखूँगी यहाँ पे स्लाइस किए हुए टमाटर, कटे हुए टमाटर और प्याज। अगर बच्चे प्याज और टमाटर नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह इसमें जो चीज़ स्लाइस होती है उसका यूज़ भी कर सकते हैं। और एक साइड पे अब जो दूसरा वाला साइड पेंडिंग रह रहा है उस पर मैं लगाऊंगी टमाटो केचप। इसमें बिल्कुल भी स्पाइस का यूज़ नहीं करूँगी, मतलब इसे ज़्यादा चटका मसालेदार नहीं बनाऊँगी, इसे बिल्कुल simple बच्चों के लिए बनाऊँगी। साइड में रखूँगी एक टिक्की जो हमने अभी बनाई थी। अब देखिए इसे इस तरह से हम wrap बनाएंगे। उससे पहले मैं इसमें डालूँगी नमक स्वाद अनुसार, बिल्कुल हल्का सा नमक हम इसमें डालेंगे। तो देखिए अब मैं इसे फोल्ड करूँगी। जो मायोस वाला पार्ट है वो मैं पहले इस तरह से फोल्ड करूँगी। अब इसे इस तरह से, और टिक्की को जो पहले हाथ से थोड़ा सा मैं क्रश कर लूँगी, तोड़ लूँगी, ताकि ये आराम से wrap जो है बंद हो जाए।
तो देखिए, इस तरह से मैंने टिक्की को हल्का सा क्रश कर दिया है। अब इसे भी हम उस पार्ट के ऊपर आराम से इस तरह से रख लेंगे। तो देखिए, बच्चों के लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार और सबसे बड़ी बात, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी बन के तैयार हुई, जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। देखिए, अब मैंने तवा जो है हल्का सा गर्म कर लिया है। अब इसमें डालूँगी मैं बटर। आप बटर की जगह इसमें ऑयल या घी का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन बटर से इसमें बहुत ही अच्छा सा एक अलग सा टेस्ट आता है, इसलिए हो सके तो आप भी इसमें हल्का सा बटर का यूज़ करें। हल्का सा बटर डालेंगे और इसे अब हम पलट लेंगे। ये रेसिपी जो है बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, एक ही गेहूँ के आटे से बनी हुई है और बहुत ही जल्दी और कुछ ही मिनटों में बन के तैयार हो जाती है। आप इसे बच्चों को ब्रेकफास्ट या शाम की छोटी मोटी भूख में कभी भी बना के, कभी भी तैयार करके दे सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो please like, share and subscribe my channel and please share my video.